तो आज मुझे ना कार्डबोर्ड या वेस्ट मटेरियल से DIY बनाने का मन नहीं कर रहा था, तो सोचा ऐसा कुछ ट्राई करते हैं जो क्यूट होने के साथ साथ यूज़फुल भी होंगे। Hello everyone, welcome to my channel Sahera's Handmade. तो जैसे मैंने बताया, आज मैं क्ले क्राफ्ट ट्राई करने वाली हूँ और इसके लिए मैं सबसे पहले अपना फेवरेट मोल्डिट ले लूँगी और इसमें दिए हुए रेजिन और हार्डनर को इक्वली मिक्स्ड करके एक डो बना लेना है और उसमें से थोड़ा सा क्ले साइड पे रख देंगे और इस क्ले को हाथों से प्रेस करके कुछ लंबा शेप देना है। बाकी जो क्ले साइड पे रख दिया था उससे थोड़ा सा क्ले फ्लैट करके इसके ऊपर चिपका देंगे और एक्स्ट्रा पार्ट को कट करने के बाद इसमें छोटे छोटे पॉकेट्स बनाएंगे।
तो
यहाँ पे मैं minion photo holders बना रही हूँ, तो उस हिसाब से इसमें बाकी डिटेलिंग ऐड करेंगे। तो आज के DIYs बहुत ही इजी होने वाले हैं, तो आप इसे घर बैठे अपने बच्चों के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। और फिर इसी तरह मैंने दो छोटे क्ले बॉल्स को चिपका कर रिफिल से प्रेस कर दिया, तो इनके आंखें और चश्मा बन गए। और पतले क्ले स्ट्रिप चिपका कर स्टिक बना लिया है और साइड से हाथों को चिपका देंगे। Then छोटे क्ले बॉल्स चिपका कर पैर बना लेना है। फिर मैं ले रही हूँ Gem Clips और क्लिप को इस तरह क्ले के अंदर इंसर्ट कर देना है।
बस
ज़्यादा इंसर्ट नहीं करना, नहीं तो फोटो होल्ड नहीं कर पाएंगे। इसी तरह मैंने एक और बना लिया है। अब इसको पेंट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट पेंट अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहो तो जेसो का एक बेस कोट अप्लाई कर सकते हैं। और इस पार्ट को पेंट करने के लिए मैंने प्रूशियन ब्लू के साथ थोड़ा सा वाइट कलर मिक्स कर लिया है। इसे अच्छे से पेंट करने के बाद आंखों को वाइट और ब्लैक कलर से पेंट कर लेना है। फिर फ्रेम को ग्रे कलर से पेंट करेंगे और कलर ड्राई होने के बाद वर्निश ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और अब देख लेते हैं इसका फाइनल लुक। नेक्स्ट DIY के लिए क्ले को कुछ इस तरह रोल कर लेना है। Then एक एंड को अंदर की तरफ रोल करते हुए इसे कुछ स्पाइरल शीशल की तरह शेप देना है और दूसरा एंड को हाथों से प्रेस करते हुए हाथी के सूंड जैसे शेप देना है। उसके बाद मोल्डिंग टूल या किसी भी चीज़ से इसके अंदर होल कर देना है ताकि इसे हम अगरबत्ती होल्डर के तरह यूज़ कर सकें। फिर पानी लगाकर सरफेस को अच्छे से स्मूथ कर लेना है और अच्छे से दोनों साइड स्मूथ करने के बाद रिफिल से इसके ऊपर रैंडमली कुछ डिज़ाइन बना लेंगे। फिर नीचे थोड़ा सा क्ले चिपका दीजिए और सरफेस के ऊपर पाउडर छिड़क कर इसे प्रेस कर देना है। तो नीचे एक फ्लैट बेस बन जाएगा, तो इससे ये होल्डर इजीली गिरेगा नहीं। तो अब इसे पेंट कर लेंगे। अगले DIY में थोड़ा सा कलर बच गया था, तो उसी के साथ थोड़ा सा वाइट कलर ऐड करके यूज़ कर रही हूँ और लास्ट इसे सिल्वर कलर से हाईलाइट कर देना है।
और इस
इसी के साथ हमारा सेकंड DIY ready है। तो चलिए इसका फाइनल लुक देख लेते हैं।
तो थर्ड DIY के लिए छोटे छोटे क्ले बॉल्स बना लेना है। उसके बाद मर्चेस या फिर टूथपिक ले लीजिए, उसको कुछ इस तरह हाफ कट करके क्ले के अंदर चिपका देना है और साइड से कुछ इस तरह प्रेस करते हुए इसे पूरा सील कर देना है। I think अभी आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या बना रही हूँ।
हूँ।
एक्चुअली गर्मी बहुत बढ़ गया है और गर्मी मतलब कुल्फ़ी और आइसक्रीम खाने का टाइम, बट सिर्फ खाएंगे ऐसे थोड़ी हो सकता है, इससे कुछ बनाना तो बनता ही है ना।
और
इसीलिए मैंने फटाफट से इस DIY को शुरू कर दिया। नेक्स्ट कुल्फ़ी रखने के लिए प्लेट बना लेना है। तो उसके लिए क्ले को मार्कर या हाथों से प्रेस करते हुए कुछ इस तरह प्लेट बना लेना है। फिर सारे कुल्फ़ी को पेंट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे हर एक कुल्फ़ी को अलग अलग पेंट करने वाली हूँ। तो आप चाहो तो सारी कुल्फ़ी को सेम कलर कर सकते हैं या फिर मेरे तरह कलरफुल बना सकते हैं। और कलर ड्राई हो जाने के बाद इसमें छोटे छोटे डॉट्स ऐड कर देंगे तो ये बादाम जैसा दिखेगा। फिर प्लेट को सिंपली ब्लैक कलर से पेंट कर लेंगे और कलर ड्राई हो जाने के बाद ग्लू से सारी कुल्फ़ी को स्टिक कर देंगे। और मैंने कुल्फ़ी के कुछ स्लाइसेस भी बनाए हैं, उसको भी स्टिक कर देंगे। और लास्ट मैं एक मैग्नेट लूँगी, उसको प्लेट के पीछे स्टिक कर दूंगी।
और कुल्फ़ी फ्रिज मैग्नेट रेडी है। तो चलिए इसका फाइनल लुक देख लेते हैं।
तो कई बार क्या होती है कि पेंट करते करते ब्रश को टेबल के ऊपर रख देते हैं और कलर इस तरह से सरफेस के ऊपर चिपक जाते हैं और तब इसे तुरंत रिमूव करना पड़ता है, नहीं तो ये परमानेंटली चिपक जाते हैं।
और
ये प्रॉब्लम मेरे साथ बहुत बार हो चुकी है, इसलिए मैंने सोचा इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन निकालते हैं।
तो क्ले को मैंने कुछ इस तरह से रोल कर लिया है। अब इसको एक डक शेप देंगे।
तो मेरे हाथों से चीज़ हमेशा गिर जाती है, टूट जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मोल्डिट का यूज़ किया है। आप चाहो तो इसके जगह एमसील या फिर होममेड क्ले का भी यूज़ कर सकते हैं। और कुछ इस तरह मैंने हाथों से प्रेस करते हुए इसको एक डक शेप दे दिया है। और आप कोई भी पेन ले लीजिए और ऊपर से हल्के हाथों प्रेस करते हुए इसके ऊपर कर्व बना लेना है। तो आप जितना ब्रश रखना चाहते हैं उस हिसाब से कर्व ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने इसमें और एक कर्व ऐड कर दिया है। और अब ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं तो इसको हम पेंट कर लेंगे। और इसको मैं डीप ब्रिलियंट पर्पल कलर से पेंट कर ले रही हूँ। और दो कोट कलर अप्लाई करने के बाद कुछ इस तरह दिखेगा। अब येलो कलर से रैंडमली कुछ पैटर्न्स बना देंगे।
आप
चाहो तो इसमें कुछ और पैटर्न भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, जब आप इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दोगे तो इसका जो सर है उसको सीधा रखने के लिए दोनों साइड से कोई भी भारी चीज़ रख दीजिएगा, नहीं तो ये गिर जाएगा।
और कुछ
इस तरह मैंने इसका आई ड्रॉ कर लिया है और ये रेडी है।
और अब मैं आराम से पेंटिंग वगैरह कर सकती हूँ। और इसमें इजीली आप 2-3 ब्रशेस रख सकते हैं। इसको मूव करने पर भी नहीं गिरेंगे और आप चाहो तो इसे as a table decor showpiece की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिफ्थ DIY के लिए भी मैंने क्ले को कुछ इस तरह रोल करके एक लंबा स्ट्रिप बना लिया है। अब एक हाथ से दोनों एंड को चिपका कर दूसरे हाथ से इसे ट्विस्ट करते जाना है। फिर कोई भी राउंड चीज़ लेकर उसके अराउंड इसको लपेटना है और उसके बाद इसको तुरंत निकाल लेना है, नहीं तो उसी सरफेस पे ये स्टिक हो जाएगा। और क्ले ड्राई होने के बाद इसको मैं टर्किश ब्लू कलर से पेंट कर ले रही हूँ। और लास्ट इसको सिल्वर कलर से थोड़ा सा हाईलाइट कर देना है। और बस सबसे इजी और सिंपल कैंडल होल्डर रेडी है। तो नेक्स्ट मैंने क्ले को हाथों से प्रेस करके एक राउंड शेप दे दिया है और आप बस इसमें एक जंप रिंग अटैच कर देंगे और बाकी क्ले को राउंड शेप देने के बाद इसको बीच से हाफ कट कर लेंगे और इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। और क्ले ड्राई होने के बाद ग्रीन कलर से एक बॉर्डर बना लेंगे एंड उसके अंदर दूसरा बॉर्डर बनाएंगे व्हाइट कलर से और सेंटर पे कुछ रेड कलर अप्लाई कर देंगे। तो ये बिल्कुल वाटरमेलन जैसा दिखेगा। तो ये DIY बनाने का कोई प्लान नहीं था, बस थोड़ा सा क्ले बच गया था जिसे मैं वेस्ट नहीं करना चाह रही थी, तो मैंने सोचा कि एक नेक पीस बना लेते हैं और फिर मैंने इसको वाटरमेलन जैसा बना दिया। तो यहाँ पे मैंने इयररिंग्स को भी पेंट कर लिया है। अब स्ट्रॉन्ग ग्लू यूज़ करके इयररिंग स्टड्स लगा देना है। तो मैंने सोचा नहीं था कि ये इतना अच्छा लगेगा, बट ये बहुत ही क्यूट लग रहा था। तो चलिए आप भी इसका फाइनल लुक देख लीजिए। तो ऐसे कि हम सबके पास है जिसको यूज़ कर करके उसका हालत ख़राब हो गया हो, तो मैं ऐसे ही इस की को एक नया लुक देने वाली हूँ। उसके लिए सबसे पहले इसको क्ले से कवर कर लेना है। एक्चुअली ये भी लिस्ट में नहीं था, बट वही क्ले एक्स्ट्रा हो गया था, तो मैंने इसके ऊपर बस एक्सपेरिमेंट कर लिया। तो यहाँ पे मैंने दो कान और एक बो बना दिया है और इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। फिर मैं इसके ऊपर simply white acrylic colour apply कर दूंगी और फिर पिंक कलर से बो को पेंट कर लेंगे और कानों पे भी हल्का सा पिंक कलर अप्लाई कर दूंगी और फिर दो आंखें बनाएंगे। और इसी तरह आप अपने फेवरेट कैरेक्टर को भी बना सकते हैं। तो चलिए अब इसका फाइनल लुक देख लेते हैं।
और लास्ट इन सारे DIYs के ऊपर वर्निश अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलना।
तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और ऐसे नए नए DIYs के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then take care and bye bye.